कि अधिश्ग है और आपका है डाटा हैं दिखें डेटा का मतलब डाटा भी बोलते यह देटा का मतलब क्या है स्टुडेंट डेटा का मतलब होता है information ठीक है और handling का मतलब उसको सही तरीके से arrange करना विवस्थित करना वो हमारा कहलाता है data handling ठीक है अब देखिए हमने लिखा भी यह data means क्या है student information और data handling is a way to store or display data जो data handling है कि क्या है कि store जो हमारा data दिया गिया है उसको हम किस तरीके से store करें या उसको किस तरीके से display करें ठीक है कि चीजें जल्दी समझ में आ जाएं फिर थर्ड हमें क्या रही कि data is play information through tables अब जो data display है ठीक है तो इसमें information को हम या तो table की दोरा represent करते ही या chart की दोरा या graph की दोरा तो data handling में इनके बारे में अलग-अलग हम पढ़ेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे डाटा handling में table के बारे में कैसी उसको arrange किया जाता है ठीक है फिर इसके बाद एक इसमें term आता है raw data ठीक है raw data का मतलब होता है जो अपने original form में हमें find होता है data उसको हम बोलते हैं ठीक है raw data जैसे यह यहाँ पर एक example हमने लिया है 20 families की member के बारे में number of members दिये गए 20 families में ठीक है अब इन मेंसे हर family में जो member है वो एक observation है क्या है student वो एक observation है ठीक है उसको हम बोलते है observation दीक है observation क्या है इसकी भी definition हमने लिख रख किये कि each numerical figure in a data is called an observation observation ठीक है तो यह एक example है तो जिसमें सारी चीज़ें है इसमें क्या है family की member के बारे में information हमें मिल रही है ठीक है फिर इस information को हम कैसे represent करेंगे ठीक है तो अगर इसको हम table के थूरू represent करते हैं ठीक है तो यह हो जाएगा फिर raw data यही raw data है चुकि हमने observation से जो find किया वो raw data हो जाएगा ठीक है अगर इसका हम tabulation of data करेंगे data in a systematic form in the form of a table is called tabulation or presentation of the data ठीक है अब दिखी क्या है frequency of an observation अब frequency क्या हो यह students ठीक है जैसे मान लिज़े हमने एक यहाँ पर यह question आपका लिखा है ठीक है अब अगर इसमें कोई चीज मान लिज़े जैसे यहाँ पर 23 लिखा है चली हम पहले वाले example में बताते हैं frequency का क्या अब दिखिए यह चली एक्जामपिल दिया गया है यह example है तो दिखिए इसमें four या नहीं कई family ऐसी है जिसमें four four member है यहाँ है यहाँ है और यह दिए गए हैं सब में four four member है तो four member जितनी वार आएगा repeat होगा वो इसकी frequency होगी तीक है वो इसकी क्या हो जाएगी frequency होगी तो number of times a particular observation occurs is called its frequency फिर इसके बाद range हो दा student difference between the highest and the lowest values of the observation in a data is called the range of the data तीक है जो highest और जो lowest values है उसका जो difference है वो students कहलाता है range तो इन ही चीजों को इसमें हमें find करना पड़ता है अब दीक है एक example यह दिया गया given below are the marks out of 100 in mathematics obtained by 20 student ने जो है 100 में से यह different mark find की ठीक है अब student सबसे पहले दिखे यह इसका solution है नीचे दिया गया है तो सबसे पहले इन डेटास को हम जो है ascending यह descending order में लिखेंगे तो इन्होंने ascending order में यह लिखा हुगा है ठीक है यह दिया या है तो लिखने से ascending order में क्या होगा हमें आसानी हो जाएगी अब दिखेंगे अगर हमें lowest marks find करना है पहला option क्या है lowest marks obtained तो सबसे कम marks कितने है student यह 14 marks इसको मिले है तो इसका answer क्या हो जाएगा 14 आ जाएगा दूसरा क्या है highest marks obtained तो highest कितने मिले इसको दिखी इधर 92 इसने find की ठीक है अब इसका range पूछ रहा है तो range हैंगी तो 12 में 4 गए 8 आ गए 8 में जिख गया तो 78 जो है वो इसका range है ठीक है range कितना है 78 है ठीक है range of the given data क्या है student इसका 74 आ जाएगा ठीक है तो इस तरीके से यह question हमें solve करना था चलिए अब हम एक question इसका solve करते हैं students ठीक है अब देखिए exercise का question एक the number of members in 20 families are given below prepare a frequency distribution अब यहाँ पे हमें frequency distribution जो data दिया है इसका हमें बनाना है ठीक है तो सबसे पहले हम इसको students एक ascending order में लग देंगे ठीक है हम क्या कर देंगे इसको arrange कर देंगी arrange in a ascending order ठीक है जितने भी number दिये हैं तो दिखिए सबसे पहले 3 है तो यह 3 है ठीक है यहाँ पर 3 है एक यहाँ पर 3 है ठीक है तो 3 कितनी वार आए एक दो तीन ठीक है चार वार आया तो 3 3 3 और 3 हो गया आशा अब इसके बाद देंगे फोर कितनी वार आया तो यहाँ पर एक फोर लिखा है ठीक है फिर यह वाला फोर है ठीक है फिर देखते जाई फिर दो फोर यहाँ लिखे हैं तो इनको लिख तो इस तरीके से ये 4 हमारे आ गए अब 4 के बाद 5 है तो देखिए 5 यहाँ पर ये 2 टाइमस आया है एक बार यहाँ आया तो ये 5 5 ये यहाँ तक हो गए 5 अब इसके बाद देखिए 1, 2, 3 अब 1, 5 यह है 1, 5 यह है तो दो 5 यह है 5, 5, 5, 5 तो 5 कितनी बार आ गया 7 टाइमस आया देखिए 1, 2, 3 2, 3, 4, 5, 6, 7 तीक है अब 5 के बाद हमारा 6 देखिए कितनी बार आया है तीक है तो 6 एक यहाँ पर है देखिए एक ये 6 हो गया फिर इसके बाद 1, 6 यह हो गया फिर इसके बाद 1, 6 यह हो गया तीक है तो 4, 4, 8 तीक है 8, 7, 15, 3, 18 अब बचे 7 हमारा तो देखिए 7, 7 1, 7 यहाँ पर आया है 1, 7 यहाँ पर आया है तो 2, 7 आगए तीक है अब यहाँ पर हमें एक यह frequency distribution table बनानी है तीक है यह हमारी यहाँ पर बनेगी frequency distribution table यह हमारे तो इसमें हमने 2 column कर लिए तीक है तो अब दिखिए यहाँ पर क्या आ जाएगा यहाँ पर आ जाएगा number of ठीक है यह है number of members in 20 families are given below ठीक है तो इस तरीके से हमें यहाँ पर लिख देंगे students और फिर इसके बाद उसको solve कर देंगी चलिए अब देखिए number of members यहाँ पर यहाँ आ जाएगे number of members यहाँ पर आ जाएगे और यहाँ पर frequency आ जाएगी यहाँ आ जाएगी frequency ठीक है तो अब देखिए सबसे पहले हम थी लिखेंगे थी के बाद क्या आएगा 4 आएगा फिर 5 आएगा पर 6 आएगा पर 7 आएगा मतलब number of members यहाँ नो है 3 कितने families में हैं तो 4 families में नो है number of members यहाँ नो है कितने families में हैं देखिए यहाँ पर यह लिखी वी है 4 families में है तो इसकी frequency कितना है 4 आ जाएगी फिर 4 तो four जो है member जो है वो भी four families में है फिर five members जो है वो seven families में है फिर six members कितने है three families में और seven two में है ठीक है चुकि जब इनका हम total करेंगे frequency का तो चुकि families 20 हैं तो इसको भी 20 ही आना चाहिए तो चार और चार 8, 7, 15, 13, 20 ठीक है अगर ये जो है कम या ज़्यादा आता है तो इसका मतलब है कि एकाट डिजेट आप लिखने में भूल गए हैं तो उसको re-check कर लीजे तो आ जाएगा ठीक है तो इस तरहीके से ये हमें frequency distribution table बनानी है students ये हमारी क्या बनी है ये अभी हमने जो बनाई है ये हमारी बनेगी frequency distribution frequency distribution table कहलाती है तो ये एक question हमने data handling का बताया है जिसमें हम table का use करते है student 3s तरहीके से आपको